नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने channel study with HP Swami पर, जहां पर आपको हर दिन HIGH COURT, SSC इत्यादि विभागों हेतु DICTATION समय पर उपलब्ध करवाया जाता है। दोस्तों, आज का यह DICTATION 60 शब्द प्रति मिनट रहेगा। दोस्तों, आज का यह DICTATION स्टार्ट होने से पहले इस DICTATION के कुछ महत्वपूर्ण OUTLINE आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। दोस्तों, मैं इन OUTLINE को डिक्टेट करूंगा और आप मेरे साथ इन OUTLINE को दोहराएंगे। आज के OUTLINE स्टार्ट होंगे 2 सेकंड बाद। स्टार्ट। आंदोलन, आ द बना करके द को ल से काटा गया है। के साथ एक बड़ा शब्द स जो लाइन के साथ चलते हुए लिखना है। अधिकार, ए के साथ र को जोड़ा गया है। कामयाब, काम को य से काटा गया है। पक्ष विपक्ष, पक्ष को व से काटा गया है। शाहीन बाग, शाहीन को ब से काटा गया है। संगठन, स को ठ न से काटा गया है। जिम्मेदारी, जय को दारी से काटा गया है। परंपरा, प र को प से काटा गया है। के बीच, पहले शब्द के नीचे उल्टा ब लिखना है। दोस्तों, आज का यह DICTATION 60 शब्द प्रति मिनट स्टार्ट होगा 5 सेकंड बाद। स्टार्ट। देश आज 72वां गणतंत्र दिवस मना रहा है। दिल्ली के राजपथ पर हर बार की तरह शौर्य और पराक्रम का प्रदर्शन होगा। भारत दुनिया को अपने 7 दशकों की उपलब्धियां दिखाएगा, लेकिन किसान आंदोलन से उपजा दर्द इस बार के समारोह में एक बड़ी टीस की तरह उभरता नजर आ रहा है। पिछले साल समारोह में शाहीन बाग आंदोलन का साया था। गणतंत्र दिवस समारोह से पहले दिल्ली को हिंसा के दौर से भी गुजरना पड़ा था। इस बार भी किसानों की ट्रैक्टर रैली होनी है।
उम्मीद है कि सब कुछ शालीनता के साथ होगा। आंदोलन लोकतंत्र की खासियत माना जा सकता है। सरकार के फैसलों के खिलाफ आवाज़ उठाना प्रत्येक नागरिक और संगठन का अधिकार है, लेकिन इस विरोध की एक लक्ष्मण रेखा भी होती है, जिसका सम्मान करना हम सबकी ज़िम्मेदारी है। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि बीते सात दशकों में देश निरंतर प्रगति के पथ पर अग्रसर है। आर्थिक क्षेत्र हो, सैन्य हो अथवा विज्ञान और तकनीक का मामला, हम दुनिया की अग्रिम पंक्ति में अपना स्थान बनाने में कामयाब रहे हैं। लेकिन ये भी हकीकत है कि पिछले कुछ सालों में विचारधारा की टकराहट भी बढ़ी है। राजनीतिक दलों में सर्वसम्मति का अभाव होता जा रहा है। ये टकराहट देश संसद के भीतर भी देखता है और सड़क पर भी। संसदीय कार्य प्रणाली पर भी सवाल उठने लगे हैं। संसद का हर सत्र टकराव से शुरू होकर हंगामे के बीच सिमट कर रह जाता है। महत्वपूर्ण मुद्दों पर विचार विमर्श की परंपरा क्षीण होती जा रही है। एक दूसरे पर व्यक्तिगत प्रहारों का सिलसिला लगातार बढ़ रहा है। गणतंत्र दिवस के मौके पर इन मुद्दों पर भी विचार होना चाहिए। पक्ष विपक्ष को आत्मचिंतन करना चाहिए कि चूक आखिर कहाँ हो रही है। आम जन से जुड़े मुद्दों पर संसद में ठीक ढंग से बहस क्यों नहीं हो रही। किसी एक पक्ष को जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता, लेकिन रास्ता देश को ही तलाशना होगा। हम अपने आप को दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश कहने में गर्व महसूस करते हैं, लेकिन लोकतांत्रिक परंपराओं का निर्वहन ईमानदारी से नहीं करते। राज्यपाल और मुख्यमंत्री के बीच टकराव अथवा विधानसभा अध्यक्षों की कार्यशैली पर उठने वाले सवालों का जवाब तलाशने के लिए कोई पहल होती नहीं दिख रही। हर मामले में न्यायपालिका को बीच में डालने की परंपरा के मायने यही हैं कि सरकार और राजनीतिक दल अपनी भूमिका में खरे नहीं उतर पा रहे। गणतंत्र दिवस की सार्थकता तभी साबित मानी जाएगी जब टकराव का रास्ता छोड़ सभी राजनीतिक दल आम सहमति का रास्ता तलाशने में सफल होकर दिखाएं। समाप्त।